Cricket highlight को यूट्यूब और Facebook पर अपलोड करके आप कैसे हज़ारों रुपए कमा सकते हो, आज की वीडियो में विद प्रूफ आज मैं आपको बताने वाला हूं। बहुत सारे ऐसे दोस्त हैं जो कि मुझे कमेंट करते हैं कि इससे स्ट्राइक आ जाती है, इससे हमारे चैनल ख़राब हो जाएंगे, इससे हमारे पेज ख़राब हो जाएंगे। आज का मेथड देखने के बाद ना आप ये कभी भी कमेंट नहीं करेंगे। जी हाँ, आज मैं एक ऐसा मेथड बताने वाला हूं जिसके ऊपर मैं दावा करता हूं कि ये मेथड यूट्यूब पर नहीं पड़ा हुआ। अगर आप ये मेथड देख लेते हैं तो आपको कोई भी परेशानी नहीं होगी, आपके चैनल को कोई इशू नहीं होगा, आपके पेज को कोई इशू नहीं होगा। और विद प्रूफ भी दिखाऊंगा कि हमारा एक टीम मेंबर यही काम करके एक बहुत बड़ा पेज और बहुत बड़ा चैनल भी रन कर रहा है, उसको कोई स्ट्राइक नहीं आ रही। लेकिन शर्त यह है कि आपने जो मेथड फॉलो करना है वो मेरे वाला मेथड फॉलो करना है। आपने खुद से आइंस्टाइन या न्यूटन नहीं बनना, कोई अपनी तरफ से ट्रिक ऐड नहीं करनी, बाद में ये ना कहना Tariq भाई आपने बताया नहीं है। तो वीडियो अगर आपको अच्छी लगे तो इसको आपने एक लाइक जरूर करना है, चैनल पे नहीं है तो सब्सक्राइब आपने कर लेना है, क्योंकि यहाँ पे आपको हमेशा रियलिटी और क्वालिटी कंटेंट मिलता रहता है। तो बिना टाइम वेस्ट किए स्टार्ट करते हैं आज की वीडियो।
तो फ्रेंड्स, इस मेथड को ध्यान से देखिएगा क्योंकि यहाँ पे ना आप लाइफ टाइम के लिए अर्निंग कर सकते हो। तो सबसे पहले है कि आपने वीडियोस लेनी कहाँ से है, आपने वीडियोस लेनी है यूट्यूब पे। अब जिस दिन मैच होगा ना उसी दिन ही, जैसे ही मैच एंड होगा उसी टाइम ही आपको पाँच सात मिनट के अंदर अंदर उसकी हाईलाइट मिल जाएंगी, ठीक है। फॉर एग्जांपल यहाँ पे ये चेक कर लें, मैंने यहाँ पे सर्च किया टुडे मैच हाईलाइट, तो यहाँ पे आज दो मैच हुए हैं, दोनों मैचेस की हाईलाइट यहाँ पे आपको मिल रही है। तो आपने सिंपल इनको डाउनलोड कर लेना है अपने मोबाइल के अंदर। डाउनलोड करने का तरीका बहुत आसान है, इसका लिंक कॉपी करना है और गूगल से जाकर इसको डाउनलोड कर लेना है। तो यहाँ पे आने के बाद अब आपने दूसरा काम क्या करना है, यहाँ पे मैं आपको बता देता हूँ। आपने यहाँ पे सर्च करना है न्यूज़ रूम ग्रीन स्क्रीन, या आप ग्रीन स्क्रीन न्यूज़ रूम भी सर्च कर सकते हैं या अपना खुद से भी बना सकते हैं। तो आपके सामने कुछ इस तरह का इंटरफेस आ जाएगा। अब यहाँ पे आपने क्या करना है, यहाँ से आपने एक पिक डाउनलोड कर लेनी है और उसको अपने मोबाइल में सेव कर लेना है। तो यहाँ पे आपके सामने बहुत ज़्यादा तस्वीरें आ जाएंगी। आपने सिंपल क्या करना है, जो आपको अच्छी लगे आपने उसको ओपन कर लेना है। तो यहाँ पे मेरे सामने मुझे एक अच्छी लगी है, उसको मैं डाउनलोड कर लेता हूँ ताकि मैं उसको यूज़ कर सकूँ और आपको दिखा सकूँ। तो ये देखें, इस तस्वीर को मैंने ओपन किया और इसके ऊपर मैं लॉन्ग प्रेस करूँगा या इस तस्वीर को ओपन करूँगा तो इसके ऊपर लॉन्ग प्रेस करूँगा तो सेव का ऑप्शन आ जाएगा। आपने इसको अपने मोबाइल में सेव कर लेना है। अब सेव करने के बाद आपने नेक्स्ट काम क्या करना है, आपने अपने मोबाइल के अंदर कैपकट को इंस्टॉल कर लेना है। मैं कैपकट यूज़ कर रहा हूँ, आप कोई भी एडिटर यूज़ कर सकते हैं। तो सबसे पहले आपने यहाँ पे क्या लेके आना है, जो हमने अभी अभी एक पिक डाउनलोड की है ना न्यूज़ रूम की, सबसे पहले आपने वो इंपोर्ट कर लेना है। तो मैंने यहाँ पे इंपोर्ट कर लिया। इसको ऐसे पकड़ के आपने कम से कम इसकी लेंथ दस मिनट तक कर देनी है, ठीक है। जितनी ही ज़्यादा लेंथ होगी उतनी ही आपके लिए आसानी होगी और उतना ही ज़्यादा आपको वॉइस टाइम और व्यूज़ आएंगे। तो इस तरीके से आपने इसकी लेंथ को इंक्रीज़ कर लेना है। उसके बाद आपने क्या करना है, आपने जो मैच डाउनलोड किया था वो भी यहाँ पे इंपोर्ट कर लेना है। तो मैं वो भी इंपोर्ट कर लेता हूँ। तो यहाँ पे आपने सिंपल क्या करना, ओवरले पे क्लिक करना और वो इंपोर्ट कर लेना है, ठीक है। तो वो इंपोर्ट करने के बाद अब आपने क्या करना है, आपने इस मैच को ध्यान से क्रॉप, कट और एडिटिंग करनी है ताकि आपको कोई स्ट्राइक ना आए। इसका प्रूफ भी मैं लास्ट में आपको दे दूंगा कि ये काम करने के बाद आपको कोई स्ट्राइक नहीं आएगी। सबसे पहले आपने स्टार्ट वाला फालतू पार्ट ख़त्म करके इसको साइड में ले आना है और उसके बाद आपने क्या करना है, आपने इसका फ्रेम कट करना है। सिंपल आपने क्या करना है, एडिट के ऑप्शन पे क्लिक करना है। जैसे ही आप एडिट के ऑप्शन पे क्लिक करेंगे आपको क्रॉप का ऑप्शन आ जाएगा। आपने क्रॉप के ऑप्शन पे क्लिक करना है और यहाँ से एक तो इनका लोगो और दूसरा स्कोर बोर्ड आपने हटा देना है, ठीक है। जैसे ही आप ये काम करेंगे ना तो ये देखें जिस तरह मैं कर रहा हूँ ना, आपने पिच को सेंटर में रखते हुए कुछ इस तरह से क्रॉपिंग करनी है कि हमारी पिच मतलब पूरी आए और उसके बाद देखने वाले को बुरा ना लगे। तो ये देख लें मैंने इसको क्रॉप कर लिया। अब क्रॉप करने के बाद मैं क्या करूँगा, मैं इसको एडजस्ट करूँगा, ठीक है। इसके ऊपर क्लिक करूँगा और क्लिक करने के बाद इसको ड्रैग कर दूंगा उस बॉक्स के अंदर जो हमने अभी अभी पिक डाउनलोड की है। अब यहाँ पे ये करने के बाद ये हमारी एडजस्ट हो गया। आपने इसको मज़ीद अच्छी तरह से एडजस्ट कर लेना है। बैकग्राउंड को भी छोटा बड़ा कर सकते हैं आप और वीडियो को भी छोटा बड़ा कर सकते हैं। तो जैसे ही आप इसको एडजस्ट कर लेंगे ये आपकी कुछ इस तरह से नजर आएगी। मैं इसको मज़ीद एडजस्ट कर लेता हूँ। ये देखिए ये हमारा मतलब फ्रेम एडजस्ट हो चुका है। अब फ्रेम तो हमारा एडजस्ट हो चुका है। उसके बाद आपने नेक्स्ट काम क्या करना है, आपने क्या करना है, इसकी स्पीड चेंज। जी हाँ, जो वीडियो हमने यहाँ पे इंपोर्ट की है ना, आपने इसकी स्पीड को थोड़ा सा बढ़ा देना है ताकि यहाँ पे थोड़ा सा ना मतलब चेंजिंग हो जाए। जो हमने यूट्यूब से वीडियो डाउनलोड की है उसकी वीडियो और इसकी वीडियो में चेंज हो जाए। और जैसे ही आप इसकी स्पीड चेंज करेंगे ना तो ऑटोमेटिकली इसकी वॉइस भी खुद ब खुद ही तेज़ हो जाएगी और वो भी मतलब डिटेक्ट नहीं होगी, ठीक है। तो ये काम करने के बाद अब आपने इसके ऊपर टेक्स्ट ऐड करना है। टेक्स्ट आपने अपनी मर्ज़ी से ऐड कर लेना है। आप अपने चैनल का नाम भी लिख सकते हैं, Facebook पेज का नाम भी लिख सकते हैं, लेकिन मैं यहाँ पे सिर्फ और सिर्फ आपको समझाने के लिए यहाँ पे लिख रहा हूँ रिएक्शन वीडियोज़, ठीक है, या रिएक्शन मतलब ऑस्ट्रेलिया और न्यूजीलैंड का मैच। आपने उसी हिसाब से यहाँ पे टेक्स्ट ऐड कर लेना है। टेक्स्ट ऐड करने का मकसद ये होगा कि ये हमारी ओरिजिनल क्रिएशन होगी और हम इसके ऊपर रिएक्शन देने वाले हैं। जी हाँ, अब आप सोच रहे होंगे रिएक्शन देने वाले हैं तो हम तो वीडियो बना नहीं सकते, तो परेशान होने की कोई ज़रूरत नहीं है। मैं आपको उसका भी हल बता देता हूँ। अगर आप खुद का रिएक्शन नहीं ऐड कर सकते तो आपने उसका अल्टरनेट कैसे निकालना है, ठीक है। इसको भी आपने जैसे ही एडजस्ट करना है, एडजस्ट करने के बाद इसको भी आपने वीडियो की जितनी भी लेंथ है ना उसके साथ यहाँ से मैच कर लेना है। इसको पकड़ के ड्रैग कर लेना है लास्ट तक, ठीक है। तो ये हमने ड्रैग कर लिया, ठीक है, जहाँ तक हमारा फ्रेम है। उसके बाद स्टार्ट में आ जाते हैं। अब देखने में ये अच्छा नहीं लग रहा तो आपने दोबारा टेक्स्ट पे ऐड करना है और उसके बाद स्टाइल पे क्लिक करना है। तो जैसे ही आप स्टाइल पे क्लिक करेंगे तो आपके सामने इसके मतलब डिफरेंट किस्म के स्टाइल और फोनट वगैरह आ जाएंगे। आपने जो आपको अच्छा लगे आपने अपनी स्क्रीन के हिसाब से यहाँ पे इसका मतलब एडजस्ट कर लेना है और उसके बाद आप मज़ीद भी अपनी तरफ से इसके ऊपर ऐड कर सकते हैं। फॉर एग्जांपल हमने ये नहीं रखना तो हम यहाँ पे कहेंगे reaction on Australia versus New Zealand match. तो ये एक पूरा पूरा रिएक्शन का टाइटल बन चुका है। आपने क्या करना, आपने इस तरीके से इसको अच्छे से एडजस्ट कर लेना है। तो ये मैंने एडजस्ट कर लिया, यहाँ पे ये देखें कुछ इस तरह से अब नज़र आ रहा है। अब नेक्स्ट काम आपने क्या करना है, नेक्स्ट काम आपने इसके ऊपर रिएक्शन देने हैं। अब रिएक्शन अगर तो आप खुद की वीडियोस को ऐड करके दे सकते हैं, खुद की वीडियोस बना के उसके ऊपर दे सकते हैं। एग्जाम्पल के तौर पे यहाँ पे मैं अपनी वीडियो को ऐड कर देता हूँ, जो कि रिएक्शन तो नहीं है लेकिन मेरी एक मतलब एक इंट्रो था, तो मैंने सोचा सिर्फ आपको समझाने के लिए यहाँ पे ऐड कर दो। तो आपने इसका भी फ्रेम थोड़ा सा कुछ इस तरह से कट कर लेना है। अगर आप ये नहीं बनाना चाहते तो नेक्स्ट स्टेप आप फॉलो कर लेना, जो कि मैं वीडियो में बताने वाला हूँ। तो यहाँ पे ये देखें मैंने कुछ इस तरह से इसको पकड़ के एडजस्ट कर दिया। ये देखें लेफ्ट साइड पे ये कर दिया, राइट साइड पे ये कर दिया और नीचे लिख दिया reaction video Australia versus New Zealand match. अब उसके बाद हम अपनी वॉइस को म्यूट कर देंगे, जो हमारी ओरिजिनल वीडियो होगी उसकी म्यूट कर देंगे और मैच वाली जो वॉइस है ना वो चलती रहने देंगे, ठीक है। उसके बाद आप चाहें तो इसके ऊपर फिल्टर वगैरह भी ऐड कर सकते हैं अपने मतलब जो मैच वाली वीडियो है उसके ऊपर। और उसके बाद आपने क्या करना, आपने इसको चला के चेक करना है। तो ये देखें ये हमारी रिएक्शन वीडियोज़ बन चुकी है। अब यूट्यूब भी इजाज़त देती है और Facebook भी इजाज़त देती है कि आप रिएक्शन वीडियोज़ को डाल सकते हो, किसी भी वीडियो को अपलोड या डाउनलोड करके उसके ऊपर रिएक्शन दे के हमारे साथ काम कर सकते हो। तो इस तरीके से आपने इसके साथ रिएक्शन देने हैं। अब अगर आप खुद की वीडियो ऐड नहीं कर सकते, खुद के रिएक्शन ऐड नहीं कर सकते, तो तब आपने क्या करना है, यहाँ पे पिक्सल एक एप्लीकेशन है, आपको एंड्रॉयड में मिल जाएगी और आपको मतलब आईओएस में मिल जाएगी। तो सिंपल आपने वो डाउनलोड कर लेनी है। डाउनलोड करने के बाद आपने क्या करना है, आपने यहाँ पे फेस रिएक्शन सर्च कर लेनी है। जैसे ही आप फेस रिएक्शन सर्च करेंगे तो आपके सामने कुछ इस तरह की बहुत सारी वीडियोस आ जाएंगी जो कि कॉपीराइट फ्री हैं। आप इनको किसी भी वीडियो में यूज़ कर सकते हैं, आपको कोई स्ट्राइक नहीं आएगा। आप इजीली इसको पहले मतलब एग्जांपल के तौर पे अपलोड करके चेक भी कर सकते हैं, ठीक है। तो यहाँ से डाउनलोड करने का तरीका बहुत आसान है। कोई भी वीडियो आपने ओपन करनी है, ओपन करने के बाद उसका मतलब डाउनलोड का ऑप्शन आ जाएगा। तो जब आपने डाउनलोड कर ली, आपने इसको भी थोड़ा सा क्रॉप कर लेना ताकि मेन पार्ट हमारा सामने आए। और उसके बाद आपने क्या करना, आपने इसको पकड़ के जैसे आपने मेरी वीडियो जहाँ पे मैंने लगाई थी वहाँ पे ये वीडियो लगा देनी है। अब ये वीडियो ऐड हो चुकी है और इसकी आपने थोड़ी सी स्पीड कम या ज़्यादा कर लेनी है ताकि अगर कोई और क्रिएटर इस तरह की वीडियो यूज़ कर रहा है तो आपको प्रॉब्लम ना हो। वैसे तो ये कॉपीराइट फ्री है, अगर कोई भी यूज़ भी कर रहा है तो आपको कॉपीराइट स्ट्राइक नहीं आएगा। उसके बाद आपने इसको कॉपी करते जाना है और मुकम्मल वीडियो तक इसको एक्सपोर्ट कर लेना है। मतलब जो आपने रिएक्शन वीडियो डाली है ना उसको पूरी वीडियो पर कॉपी पेस्ट कर देना ताकि आपकी सारी वीडियोस पे ये आ जाए। तो ये देखें ये कुछ इस तरह से हमारी रिएक्शन वीडियोस बन चुकी है। अब इसको आपने इंपोर्ट करना है और इंपोर्ट करने के बाद आपने इसको सेव कर लेना है। अब रही बात प्रूफ की, तो प्रूफ भी मैं आपको दे देता हूँ, लेकिन प्रूफ देने से पहले मैं आपको चंद चीज़ें बता दूँ कि अगर आप इसके ऊपर कॉपीराइट फ्री म्यूजिक ऐड करेंगे वो आपकी अपनी अलग से क्रिएशन होगी, मजीद आपकी वीडियो अट्रैक्ट होगी। तो ये सारी एडिटिंग करने के बाद अब सिंपल आपने इसको सेव कर लेना है। सेव करने के बाद आप लाइव प्रूफ देख लें। मैंने यहाँ पे एक मतलब कीवर्ड सर्च किया है, एक चैनल आपको दिखाना चाहता हूँ जिसका नाम है उज़ैर cricket. तो जैसे आप उज़ैर cricket लिखेंगे, खुद भी आप यूट्यूब पे चेक कर सकते हैं। जैसे आप यहाँ पे आएंगे तो आपके सामने एक चैनल आ जाएगा। इसके सब्सक्राइबर देख लें एक लाख सत्ताईस हज़ार है और साढ़े तीन सौ प्लस वीडियोज़ ये अपलोड कर चुका है cricket से रिलेटेड ही। अब मैं आपको इसकी एक वीडियो प्ले करके भी दिखा देता हूँ, उसके बाद आपको मज़ीद दिखाऊंगा कि ये बंदा काम किस तरह कर रहा है। तो ये देखिए, ये इंडिया के एक चैनल है जो कि बहुत मशहूर चैनल है और आपको पता है कि इंडिया बहुत जल्दी स्ट्राइक दे देता है, लेकिन ये बंदा क्या कर रहा है, सेम उसी तरह का न्यूज़ फ्रेम लेके उसी तरह से बैठ के रिएक्शन दे रहा है और सिर्फ बोलता कुछ नहीं है, सिर्फ इसने सामने ऐसे कैमरा चला के अपने रखा हुआ है और उसके बाद यहाँ पे एडिटिंग करके इसको चला देता है। पूरी वीडियो मैंने आपके सामने चला दी है, यहाँ पे चेक कर सकते हैं कि इसको कोई कॉपीराइट स्ट्राइक नहीं है, चैनल भी इसका मोनेटाइज है, आप खुद भी जाके चेक कर सकते हैं। अब मैं इसकी थोड़ी सी ओल्ड वीडियोस भी आपको दिखा दूं, कहीं आप कहें कि Tariq भाई शायद आपने पहली वीडियो दिखाई है, तो ये देखें ये फिर उसने वही काम किया हुआ है, इसी तरह से cricket की वीडियोस यहाँ पे डाली हुई हैं और उसके बाद ये सिंपल बैठा रिएक्शन दे रहा है। तो क्या ये आप काम नहीं कर सकते? क्या ये मुश्किल है? आपको खुद की वीडियोज़ नहीं बनाना आती तो मैंने आपको बता दिया है। अब बात यह है कि अब मेहनत आपने करनी है, डेली बेस पे एक दो वीडियोज़ आप अपलोड करें और यहाँ पे इसके थंबनेल भी ज़रा देख लें, इसके थंबनेल आप चेक करें, सेम तरह का पैटर्न है और इसके ऊपर जो उन्होंने लिखा हुआ है वो उर्दू लैंग्वेज में लिखा हुआ है और कुछ मतलब क्लिक बिट मारा हुआ है। तो इसी तरीके से आपने सिर्फ और सिर्फ काम करना है, काम करने के बाद ईजिली आपको व्यूज़ भी आएंगे, आपका चैनल और पेज भी मोनेटाइज होगा। होप्स होगी ये काम आप करेंगे और करने के बाद आप मुझे बताएंगे कि Tariq भाई रिजल्ट आ रहा है कि नहीं आ रहा। तो टेस्टिंग करने के लिए आप पहले फेक चैनल या फेक पेज पे अपलोड कर सकते हैं। वीडियो कैसे लगी ज़रूर बताइएगा। मिलते हैं कोई और अच्छी वीडियो के साथ, तब तक के लिए मुझे इजाज़त, अल्लाह हाफिज़।